आपकी किचन के काम को आसान बनाने के लिए, आपकी बहुत सारी मुश्किलों को ख़त्म करने के लिए और आपके खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए आज मैं आपके साथ बहुत ही यूनिक और new kitchen tips and tricks share कर रही हूँ। टिप नंबर वन, ये मेरी टिप है सेब के बारे में। देखिए, सेब हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, हम सभी को सेब ज़रूर खाना चाहिए। लेकिन सेब के साथ एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जब हम इसे कट करते हैं तो ये थोड़ी देर में काला पड़ जाता है। जब हम इसे बच्चों के लंच बॉक्स में रखते हैं तो ये काला पड़ जाता है, फिर बच्चे इसे नहीं खाते हैं। तो आज आपके साथ टिप शेयर कर रही हूँ, अगर आप इस तरीके से बच्चों को लंच बॉक्स में एप्पल रख कर देंगे तो ये बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। देखिए, यहाँ पर सेब को अच्छे तरीके से धोकर मैंने इसे कट कर लिया है और अब आपको टिप बताऊंगी जिससे कि ये सेब बिल्कुल काला नहीं पड़ेगा, बहुत ही बढ़िया बना रहेगा। तो सेब को कट करने के बाद आप एक बोल में डालें पानी। ये नॉर्मल पानी है, गर्म या ठंडा पानी नहीं है, नॉर्मल पानी है। अब इसमें आपको डाल देना है आधा चम्मच काला नमक। काला नमक को अच्छे तरीके से मिक्स कर दें और अब जो आपने सेब कट किया है वो आप इसमें डाल दें और पाँच सात मिनट के लिए ये जो सेब है इसे ऐसे ही इस काले नमक वाले पानी में पड़ा रहने दें। और अब आप पाँच सात मिनट बाद ये सारे पीसेस निकाल लीजिए और अब इन्हें आप बच्चों के लंच बॉक्स के लिए रखिए। ये जो सेब है बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। तो जब भी आपको सेब को बच्चों के लंच बॉक्स में रखना हो या ख़ुद भी खाना हो और आपको चाहिए कि ये काला ना पड़े तो इस टिप को ज़रूर फॉलो करें। इस तरह इसे थोड़ी देर काले नमक के पानी में डाल दें, अब ये सेब काला नहीं पड़ेगा। टिप नंबर टू, ये मेरी टिप है दाल के बारे में। देखिए, दाल हम सभी के घर में ज़्यादातर बनती है और दाल सभी को ज़्यादातर पसंद भी होती है। तो आज आपको टिप बता रही हूँ जिससे अगर आप दाल बनाएंगे तो दाल बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो दाल को मैंने पहले से ही उबाल के रखा है, अब मैं ये दाल में तड़का लगा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने पैन में दो चम्मच घी डाल दिया था। जब घी गर्म हो गया तो आधा चम्मच जीरा डाल दिया और एक चौथाई चम्मच इसमें मैंने हींग डाल दिया। अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, बिना प्याज के भी दाल में तड़का लगा सकते हैं। तो यहाँ पर प्याज को हमें थोड़ा सा भूनना है। अब प्याज को हल्का सा भूनने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन। तो यहाँ पर पाँच छः लहसुन की कलियाँ कट करके मैंने इसमें डाल दी हैं। बारीक कट किया लहसुन को और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। जब ये प्याज और लहसुन भुन जाए तो आपको इसमें डाल दें हैं टमाटर और हरी मिर्च। एक टमाटर और दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल दें और अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स करें। अब आप कहेंगे कि इस तरह तो हम सभी तड़का बनाते हैं, इसमें खास क्या है, तो वो मैं आपको अब बताने वाली हूँ। देखिए, अब आपको इसमें डाल देना है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर और ये डाल दिया इसमें नमक और ये इसमें डाल दिया मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर। तो ये सभी मसाले हम सभी नॉर्मली तड़का में डालते ही हैं। अब इसमें आपको जो खास डालना है वो मैं बताऊंगी, ताकि इससे आपकी जो दाल है ना वो सुपर टेस्टी हो जाए। देखिए, आपको ये टमाटर वगैरह अच्छे से मैश कर लेने हैं और अब आप इसमें डाल दें एक चम्मच चाट मसाला और साथ ही आप इसमें डाल दें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला।
जब आप दाल के लिए तड़का तैयार कर रहे हैं तो उसी समय आप तड़के में एक चम्मच चाट मसाला और बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें और आपकी जो दाल है आप देखेंगे कि इस तरह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब मैंने इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल दिया है ताकि से जो मसाले वगैरह हैं ना वो चले नहीं। अच्छी तरह से मिक्स कर लें और अब जो दाल हमने उबाल के तैयार की हुई है उसे हम इसमें डाल देंगे। तड़का में दाल डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिक्स करें और दो तीन मिनट के लिए इसे खुला ही पकाएँ। नॉर्मली हम सभी लोग दाल में जो हरा धनिया डालते हैं वो दाल को पूरी तरह कुक करने के बाद इसमें डालते हैं सबसे लास्ट में। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप लास्ट में तो धनिया डालते ही हैं, लेकिन तड़का बनाते समय उसमें भी थोड़ा सा धनिया और आप चाट मसाला डालिए, फिर देखिए दाल का टेस्ट कितना बढ़ जाएगा। अब ये थोड़ा सा धनिया बाद में डाल दिया है, गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। ये देखिए सुपर टेस्टी डिलीशियस दाल हो चुकी है बनकर तैयार। तो एक बार इस तरह दाल ज़रूर बनाएं। टिप नंबर थ्री, ये मेरी टिप है ग्रेटर के बारे में। देखिए ये जो ग्रेटर होता है इसका इस्तेमाल हमारे किचन में बहुत ज़्यादा होता है। कभी हम इसे अदरक घिसने के लिए, लहसुन घिसने के लिए या और भी चीज़ें जैसे कि लौकी वगैरह घिसने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये जो है इस्तेमाल में आते आते गंदा हो जाता है, प्रॉपरली ये क्लीन नहीं हो पाता, इसके ये जो होल्स होते हैं इनमें गंदगी भर जाती है। तो इसे बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, आपको टूथपेस्ट लेना है और इस तरीके से इसके ऊपर टूथपेस्ट लगा देना है। देखिए इस तरीके से लगाइएगा, आराम से धीरे धीरे नीचे से ऊपर की तरफ लगाइएगा ताकि इसे आपके हाथ भी ना कटें। अगर आप ऊपर से नीचे लगाएंगे तो हाथ कटने का डर रहेगा, तो नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ लगाएंगे तो ईजिली लग भी जाएगा और आपके हाथों में भी चोट नहीं लगेगी। तो इस तरह आगे और पीछे आपको दोनों ही तरफ थोड़ा थोड़ा टूथपेस्ट लगा लेना है। और बस अब ये जो ग्रेटर है आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए लगभग दस मिनट के लिए। दस मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ें और दस मिनट बाद आपको क्या करना है, आपको कोई भी एक टूथब्रश ले लेना है और थोड़ा सा पानी लेना है। ये जो टूथब्रश है इसे मैं किचन में ही सफाई वगैरह के लिए इस्तेमाल करती हूँ, तो ये मैंने यही ले लिया है। और अब इस तरीके से आपको इससे ग्रेटर को क्लीन करना है। टूथब्रश से क्लीन करने में क्या होगा, इसके जो होल्स हैं वो इजीली बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएंगे, इसमें बिल्कुल भी गंदगी नहीं रहेगी। ये देखिए इस तरह दोनों तरफ से हम इसे क्लीन कर लेंगे। बीच बीच में जो ब्रश है इसे पानी में डिप करते जाएंगे और बस अब ये क्लीन हो चुका है। तो अब मैं इसे आपको पानी से धोकर दिखाती हूँ। ये देखिए जो हमारा ग्रेटर है बहुत ही अच्छे तरीके से चमक गया है, इसकी सारी गंदगी साफ़ हो गई है। तो जब भी आपका ग्रेटर गंदा हो जाए तो आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करें, इससे आपका ग्रेटर एकदम क्लीन हो जाएगा। टिप नंबर फोर, ये मेरी टिप है पूरियों के बारे में। हम सभी के घर पर पूरियाँ तो बनती ही रहती हैं, लेकिन आज मैं आपको टिप बता रही हूँ जिससे अगर आप पूरी बनाएंगे तो पूरी एकदम फूली फूली बनेंगी और ऑयल भी ज़्यादा नहीं सोखेंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो पूरियाँ हैं उन्हें बेल लेना है और पूरी को बेलने के लिए पूरी की लोई के ऊपर हल्का सा ऑयल लगा लें और फिर आप इन्हें बेलें। तो यहाँ पर सारी पूरियों को बेल बेल कर आपको एक प्लेट में रखते जाना है। अगर आप पूरियों को ऑयल लगाकर बेलेंगे तो एक प्लेट में आप काफ़ी सारी पूरियाँ भी रख लेंगे, तब भी ये आपस में नहीं चिपकेंगी।
आपको जितनी भी पूरियाँ फ्राई करनी है ना, उन्हें पहले बेल कर इस तरीके से एक प्लेट में रख लीजिए। मैंने हल्का सा ऑयल लगा लगा कर इन पूरियों को बेला है तो पूरियाँ आपस में इस तरह नहीं चिपकेंगी। मैंने काफ़ी सारी पूरियाँ प्लेट में रख दी हैं। अब आपको क्या करना है, फ्राई करने से पहले इस तरह बेलने के बाद आपको पूरियों को रख देना है फ्रिज में। इस तरह प्लेट में रखकर फ्रिज में रख दें दस मिनट के लिए। और दस मिनट बाद अब ये मैंने फ्रिज से पूरियाँ निकाल ली हैं और अब मैं इन पूरियों को फ्राई करूँगी। तो ये ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल अच्छा तेज़ गर्म है और गैस का फ्लेम भी हमने हाई रखा है। और ऑयल में हम ये पूरी डाल देंगे और आप देखेंगे कि सारी पूरियाँ एकदम फूली फूली बनेंगी और ये जो पूरियाँ हैं ना, ये ऑयल भी नहीं सोखेंगी। तो जब भी आप अपने घर में पूरी बनाएं तो इस टिप को ज़रूर फॉलो करें कि पूरी को बेलने के बाद 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें। तो ये आपकी जो पूरियाँ हैं, सारी पूरियाँ फूली फूली बनेंगी, एकदम गुब्बारे की तरह फूलेंगी। और ये जो पूरियाँ हैं ना, ये बिल्कुल भी ऑयल नहीं सोखेंगी। है ना बहुत ही अच्छी टिप। तो जब भी पूरी बनाएं इस टिप को फॉलो करें। आपको कौन सा टिप ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। टिप नंबर फाइव, ये मेरी टिप आपके बहुत ही काम आएगी। देखिए, जब भी हम कुकर में आलू उबालते हैं तो पानी डालकर आलू उबालते हैं और जब आलू उबल जाते हैं तो हम आलू को निकाल लेते हैं और इस पानी को फेंक देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि ये जो पानी है जिसमें हमने आलू उबाले हैं, ये भी बहुत ही काम का है और ये जो उबले हुए आलू हैं इनके छिलके भी बहुत ही काम के हैं। तो चलिए देख लेते हैं। ये जो हमने आलू उबाले थे कुकर में, उस पानी को हमने एक बर्तन में निकाल लिया और जो आलू उबाले थे इन्हें भी हम इसी बर्तन में पानी में इनके छिलकों को डालते जाएंगे। तो ये आलू हमने छील लिए, इनके छिलके भी हम डाल देंगे। तो यहाँ पर लगभग दो तीन आलू के छिलके मैंने इस पानी में डाल दिए हैं। ये उबले हुए आलू के छिलके और आलू का ये जो पानी है इसका हम इस्तेमाल करेंगे चांदी की चीज़ें साफ़ करने के लिए। ये देखिए, ये पायल हैं, बहुत ही गंदी हो गई हैं, मैंने इस पानी में ये पायल डाल दी हैं। और अब आपको क्या करना है, आपको इसे रख देना है गैस के ऊपर। गैस का फ्लेम मीडियम कर लेना है और इसे गर्म करना है बहुत ही अच्छे तरीके से। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच डिश वॉश लिक्विड। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह कोई भी डिटर्जेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करें और अब इस चांदी की पायल के साथ पानी को तीन चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर धीरे धीरे उबलने दें। आप चांदी के सिक्के वगैरह जो भी आपके जेवर हैं चांदी के, उन्हें इस तरह बहुत ही आसानी से क्लीन कर सकते हैं। अब ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे तरीके से उबल रहा है पानी और बस अब मैंने यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। और अब आपको इसे कैसे क्लीन करना है वो मैं बताती हूँ। देखिए पानी देखिए कितना गंदा सा हो गया है, जो हमारी पायल में गंदगी थी वो पानी में निकल चुकी है। अब ये जो पायल है इन्हें हम निकाल लेंगे एक बर्तन में और बस अब इन्हें हम क्लीन करेंगे। तो देखिए कोई भी आप ब्रश ले लीजिए और इस तरीके से क्लीन कीजिए। ब्रश से अच्छे तरीके से आपको इन्हें रगड़ना है ताकि से इनमें जो भी गंदगी है वो सब आसानी से निकल जाए। देखिए बीच बीच में आपको ये पानी डालते जाना है इनके ऊपर और इस तरीके से इन्हें रगड़ते जाना है।
और ये जो पायल हैं एकदम नई जैसी हो जाएंगी, सारी गंदगी इनकी निकल जाएगी। ये आलू का जो पानी होता है बहुत ही काम का होता है, इससे चांदी की चीज़ें बहुत ही आसानी से क्लीन हो जाती हैं। ये देखिए इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं और इन्हें क्लीन करते जाएं और बस इस तरह दोनों ही पायल आपको क्लीन कर लेनी है। और बस इसके बाद आप क्या करें, इन्हें पानी से अच्छे तरीके से धोकर साफ़ कर लें। ये देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से ये क्लीन हो चुकी हैं। तो मैंने अब वॉश करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए जो पायल हैं एकदम नई जैसी हो चुकी हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक।